Lesson number 2, exercise 1.1, question number 2 और 3 को सॉल्व करते हैं। Function का एक कॉन्सेप्ट डिस्कस हो रहा है। अच्छा ये देखिए exercise 1.1 question number 2 है, find f of a plus h minus f of a over h and simplify where f of x equal to six x minus nine. अच्छा इसमें हमने जो चीज़ फाइंड करनी है वो क्या है, जो गिवन है और जो हम उसके ऊपर करेंगे प्रोसेस करेंगे। बड़ा सिंपल सोल्यूशन है इसका। ये देखें गिवन ये है सिक्स एक्स माइनस नाइन, क्या फाइंड करना है, f of a plus h minus f of a over h, ये फाइंड करना है हमने। अच्छा इसमें देखें आप ज़रा गौर करें तो यहाँ पर एक तो चाहिए आपको f of a plus h चाहिए, इधर चाहिए आपको एफ ऑफ ए, इधर आपको चाहिए एच। तो ऐसा करते हैं, तो ये जो चीज़ है इसमें से चाहिए आपको, तो नाउ ऐसा करते हैं कि इसके अंदर पहले x के बजाय पुट कर दें आप a plus h put करें ज़रा, पहले ये तो फाइंड कर लेते हैं ना ज़रा। तो जहाँ जहाँ x है वहाँ आएगा a plus h minus nine, तो ये आएगा six a six h minus nine. तो ये तो बड़ा सिंपल हो गया। सिंपल कैसे हो गया, f of a plus h क्या आ जाएगा, देखें six a plus six h minus nine. Also f of a क्या होगा, simple six a minus nine हो जाएगा। So f of a plus h minus f of a over h, इसकी जगह पर आप पुट करेंगे इसका जो ये वाला वैल्यूज आपने निकाली हैं, तो बड़ा सिंपल है ये, six a plus six h minus nine, minus कर दें सिक्स ए। अच्छा इसको ना थोड़ा सा एक दफ़ा बेशक ब्रैकेट में रख लें फ़िलहाल, ताकि एक स्टेप हमें एक्स्ट्रा भी करना पड़े, कोई इशू नहीं है, ताकि समझने में आसानी हो।
अच्छा नीचे देखें, नीचे h, this implies f of, अच्छा अब ओपन कर दें इसको ज़रा, six a plus six h minus nine minus six a plus nine over h. अब जो कैंसिल होना है वो कैंसिल ज़रूर करें। सिक्स ए इससे कैंसिल हो गया, minus nine plus nine cancel हो गया, ऊपर आ जाएगा सिक्स एच, नीचे क्या रह गया एच। अब फिर कैंसलेशन होनी है तो एच एच से कट गया, तो आपके पास जो फाइनल आंसर है वो आ गया f of a plus h minus f of a over h. Simplify करने के बाद इसका आंसर आ गया सिक्स आ गया, ये आंसर है इसका। अच्छा अब यही काम हम यहाँ पर फंक्शन डिफरेंट है, कॉस एक्स है, यही काम इसके लिए करेंगे। तो देखिए अगर एफ ऑफ एक्स है अगर कॉस एक्स, तो f of a plus h क्या होगा, cos of a plus h होगा, और जो एफ ऑफ ए है ये आएगा cos of a. So f of a plus h minus f of a over h, ये आएगा cos of a plus h cos of a over h. First year में आपने एक फार्मूला पढ़ा था, फार्मूला कुछ तरह था, cos of p minus cos of q, तो minus two sine p plus q over two sine p minus q over two था। इधर एक दफ़ा प्लस आएगा और उधर माइनस आ जाएगा, एंगल के अंदर की बात हो रही है। This implies f of a plus h f of a over h. अच्छा अब देखें तो ये है cos of p minus cos of q, तो ये आएगा minus two sine यहाँ पर क्या आना चाहिए, P plus Q A plus H plus A over two, और इधर आएगा sine of A plus H minus A over two. अच्छा, अब होनी है कैंसलेशन, तो ये ए और ये ए कैंसिल हो गया, तो इसका मतलब ये हुआ कि F of A plus H minus F of A over H minus two sine A plus A हो जाएगा two A plus H over two into sine of H over two. तो इस तरह का ये हमारे पास आंसर बनता है इसका। तो यही इसका फाइनल आंसर है। Exercise 1.1 है, क्वेश्चन नंबर 3 है, express the following the perimeter P of square as function of its area A. अब देखें कि हमने functions को देखना है कि वो कहाँ कहाँ पर एग्जिस्ट कर रहे हैं। ये जो सवाल है इसके अंदर ये कहा गया है कि एक स्क्वायर है, उसका कोई पेरीमीटर है, उसको, उसका जो पेरीमीटर है, और दूसरा है उसका एरिया ए। अब हम उस स्क्वायर का एरिया भी फाइंड करेंगे पहले और उसका पेरीमीटर भी फाइंड करेंगे, फिर उन दोनों को आपस की रिलेशनशिप में शो कर देंगे। तो बड़ा सिंपल सोल्यूशन है इसका। सॉल्यूशन स्टेप 1, ये देखें ये हमारे पास स्क्वायर है। ये देखें सपोज करें कि ये अगर लेंथ x है तो ये भी क्या होगी x, ये भी क्या होगी x, ये भी क्या हो जाएगी x हो जाएगी। वजह ये है कि स्क्वायर है, चारों साइड्स की लेंथ एक ही होगी, सेम नंबर होगा। अगर कोई एक साइड x है तो बाकी सारी भी x, अगर कोई एक y है तो बाकी सारी भी y, अगर एक साइड की लेंथ है 5 सेंटीमीटर तो बाकी सारी भी कितनी हो जाएंगी, पाँच पाँच सेंटीमीटर हो जाएंगी। अच्छा, इसके अंदर स्टेप 1 के अंदर हम ये काम करेंगे कि इसका पेरीमीटर देखेंगे। पेरीमीटर समझते हैं कि sum of all the side होता है x plus x plus x plus x, तो p आ जाएगा फोर एक्स। इसको आप कहते हैं इक्वेशन नंबर 1। अच्छा, अब स्टेप 2 करते हैं ज़रा। एरिया, Area of, area of square ये होता है x square. This implies a is equal to x square. इसको आप कह दें क्वेश्चन नंबर 2। अच्छा, स्टेप 3 में अब करना क्या था? करना ये है कि P को perimeter P of square as a function of its area A, यानी कि पेरीमीटर को हमने शो करना है फंक्शन ऑफ ए, यानी कि P को हमने शो करना है एफ ऑफ कैपिटल ए। तो 1 इम्प्लाइज P क्या था 4x एंड 2 इम्प्लाइज, अच्छा 2 के ऊपर जब काम करेंगे आप देख रहे हैं कि अगर इधर भी लिया जाए स्क्वायर रूट, इधर भी स्क्वायर रूट लिया जाए तो क्या आंसर आना चाहिए, root of a root of x square. तो अब ये स्क्वायर और ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो square root of a is equal to x आ गया और x is equal to root of a आ गया। तो put x equal to square root of a in equation number 1। तो पेरीमीटर जो होगा वो आ जाएगा 4 टाइम एफ एक्स था, 4 टाइम्स ऑफ रूट ए। अब पी जो है वो डिपेंड कर रहा है रूट ऑफ ए के ऊपर, तो हमने इसको शो कर दिया perimeter is a function of a. अच्छा, सेकंड पार्ट जो है एरिया ए ऑफ सर्कल है फंक्शन ऑफ इट्स सर्कमफ्रेंस सी। करना ये है कि हमारे पास देखें ये एक सर्कल है, ये इसका हो गया सेंटर और ये हो गया इसका रेडियस आर। अच्छा, बड़ी सिंपल बात ये है कि एरिया ए तो हम जानते हैं वो होता है फार्मूला पाई आर स्क्वायर, इसको आप कह दें इक्वेशन नंबर 1 कह दें। और जो इसका सरकमफ्रेंस सी है वो भी आप जानते हैं वो होता है 2 पाई आर, इसको आप कह दें इक्वेशन नंबर 2 कह दें। अच्छा, अब हमने करना ये है, ये बात आपने माइंड में रखनी है कि आपका टारगेट क्या है, आपका ऑब्जेक्टिव क्या है। तो आपने तो बहरहाल ये करना है कि एरिया को शो करना है function of है सी और ए को शो करना है एफ ऑफ सी। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ से देखें दोनों में जो वेरिएबल आ रहा है वो आर आ रहा है। ऐसा करते हैं सेकंड में से आर की वैल्यू निकाल कर फर्स्ट में क्या कर देते हैं, पुट कर देते हैं, तो ए ऑटोमेटिकली चला जाएगा सी की फॉर्म में। तो यहाँ कर लेते हैं फिर इसको, ये बड़ा सिंपल है। टू इम्प्लाइज, देखें यहाँ पर c over two pi is equal to R आ जाएगा, आर आर को आप लिख सकते हैं सी ओवर टू पाई। तो, तो ऐसा करते हैं वन में पुट कर देते हैं इसको। अब वन इम्प्लाइज ए क्या है, पाई आर स्क्वायर, आर के जगह क्या पुट करेंगे आप, c over two pi square. तो बड़ा सिंपल हो गया, a is equal to pi और इधर आ जाएगा सी स्क्वायर, नीचे आएगा four into pi into pi, pi का स्क्वायर पाई इंटू पाई लिख देते हैं। तो एक पाई तो बहरहाल दूसरे पाई से क्या हो गया, कैंसिल हो गया। तो ए आ जाएगा हमारे पास है c square over four pi. तो ये ए को आपने बारह लिख दिया in the form of है सी, ये तो काम हो गया। अच्छा तीसरा काम ये करेंगे, एक क्यूब है हमारे पास तीसरे पार्ट में, क्यूब देखें इस तरह का है, ये देखें ये क्यूब हो गया। अच्छा इसका जो वॉल्यूम होगा, अगर इसकी देखें क्यूब है तो क्यूब के सारे चारों साइड्स जो होती हैं वो सेम होती हैं। अगर इसकी हाइट एक्स है तो विड्थ भी क्या है, एक्स है, और जो इसकी लेंथ होगी वो भी क्या होगी, एक्स होगी। ये इसका बेस है। अच्छा इसका जो वॉल्यूम होगा वो तो होगा सीधा सीधा एक्स क्यूब हो जाएगा, और जो एरिया ऑफ बेस होगा वो, वो तो होगा एक्स स्क्वायर होगा, सिंपल है। अच्छा जी, अब क्या करेंगे, अब ये करेंगे टू इम्प्लाइज, देखिए एक्स स्क्वायर है तो ये ए है, दोनों तरफ आप स्क्वायर रूट अप्लाई करें, ये कैंसिल हो जाएगा, तो इधर से x क्या आ जाएगा, देखें square root of a, put x is equal to square root of a in 1, 1 में इसको पुट कर दे, 1 इम्प्लाइज v क्या था, क्यूब था, तो यहाँ पर भी क्यूब बन जाएगा और v आ जाएगा हमारे पास a की पावर है 1 ओवर टू, ऊपर पावर है 3, तो v की वैल्यू आ जाएगी v is equal to a power 3 over 2, ये आ गया। तो यहाँ पर लेसन नंबर 2 एंड हो जाता है। Thank you.